Mix veg की सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद होती है। जब आप एक ही बर्तन में प्रेशर कुकर में बनाएँगे, कम तेल में बनाने का और खाने का दोनों का मज़ा दुगना हो जाएगा। आज मैं लेके आई हूँ प्रेशर कुकर में मिक्स वेज की रेसिपी। इसमें काजू इस्तेमाल करेंगे, ना इसमें क्रीम इस्तेमाल करेंगे। सिंपल घर के चीज़ों से बनाएँगे, टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। ये आज की बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं। मिक्स वेज बनाने के लिए मैंने लिया है हरा मटर, फ्रेंच बीन्स हम ले लेंगे, कटा हुआ शिमला मिर्च ले लेंगे, साथ में कटा हुआ आलू ले लेंगे, कटा हुआ गोभी ले लेंगे, कटा हुआ गाजर हम ले लेंगे, साथ में पनीर ले लिए हैं। पनीर डालने से मिक्स वेज बहुत अच्छा लगती है। मसाला के लिए हम दो गो टमाटर ले लिए हैं, दो काट करके हम प्याज ले लिए हैं, एक इंच छील करके अदरक ले लिए हैं, दो गो हरा मिर्चा ले लिए हैं, एक पोट लहसुन के छील के ले लिए हैं। ग्राइंडर जार लेकर के मसाला पहले हम पीस लेंगे। सभी चीज़ों को हम डाल करके पहले ग्राइंड कर लेंगे। ये इजी वाली रेसिपी बना रहे हैं, इसलिए सबको एक ही साथ पीस लेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी डाल करके फाइन पेस्ट बना लेंगे। आप चाहे तो आठ दस काजू भी इसमें डाल करके पीस सकते हैं। यहाँ पर सभी चीज़ों को मैंने अच्छे तरह से पीस लिया है, ये देखिए। अब हम चलते हैं सब्जी बनाने के प्रोसेस में। तो हम कुकर में बना रहे हैं तो गैस ऑन करके कुकर चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। कुकर को गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे तेल। तेल गर्म हो गई है तो पनीर को छोड़ करके सारे सब्जियां हम डाल देंगे। भी मिक्स वेज बनाया जाता है तो सब्जियों को अलग-अलग तल के निकाला जाता है। मैं यहाँ पे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पे सेलो फ्राई कर रही हूँ। फ्राई किया हुआ सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, नहीं तो ये उबला उबला टेस्ट आएगा। अब आप थोड़े से तेल में इसे ऐसे फ्राई करके ज़रूर निकाल लें। अभी सब्जियों को दो मिनट हम फ्राई कर लिए हैं। अब लास्ट में हम इसमें पनीर डाल देंगे। पनीर डाल करके इसे भी फ्राई कर लेंगे। कुकर में शॉर्टकट मेथड है, सभी सब्जियों को डालिए और फ्राई करके निकाल लीजिए। इसके बाद मसाला पेस्ट बना करके हम ये सब्जी बना लेंगे। यहाँ पे दो मिनट सारी सब्जियों को मैंने फ्राई कर लिया है। अब सबको हम निकाल लेंगे। हमें ज़्यादा बर्तन भी गंदा नहीं करना है, एक ही बर्तन में बना के तैयार करेंगे और कम मेहनत में। कुकर गर्म हो गई है तो फिर से वापस हम तेल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगी तो एगो तेजपत्ता डालेंगे, कुटा हुआ एक ठो इलायची डाल देंगे और आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। बीच से चीरा लगा करके दो गो हरा मिर्चा डाल देंगे। चीज़ों को थोड़ा सा भून करके गैस का फ्लेम लो कर देंगे। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। उसके बाद में डाल देंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देंगे। उसके बाद में पेस्ट बना के रखे हैं उसको डाल देंगे। लाल मिर्च आप चाहे तो बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन गरम तेल में हल्दी और लाल मिर्च डालने से सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। इस तरह से चलाते हुए इसे पाँच मिनट तक पका लेना है। मसाला जितना भुना हुआ रहेगा उतनी अच्छी सब्जी बनेगी।
तो इसे भूनते हुए पाँच मिनट हो गई है, तब इसमें हम सूखा मसाला ऐड कर देंगे। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल दिए हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें हम जीरा पाउडर डाल दिए हैं। एक छोटा चम्मच इसमें हम गरम मसाला डाल दिए हैं। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च की पाउडर डाल सकते हैं, किचन किंग मसाला डाल सकते हैं। लेकिन इसमें इतनी मसाला पड़ी है तो ये सब चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। इस मसाला को और तीन मिनट हम भून लेंगे इस तरह चलाते हुए। ऐसे ही मसाला भुन जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे दही। पे क्या करना है कि मसाला गर्म रहेगी, अगर दही डाल दीजिएगा तो दही फट जाएगी तो इसलिए आपको सबसे पहले गैस को ऑफ़ कर देना है। मसाला जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगी तब दही डालेंगे, नहीं तो दही फट जाएगी। तो इस बात को आप ध्यान दे दीजिएगा। तो आप देखिए, देख सकते हैं मसाला में धुआँ आना बंद हो गई है। तब इस लेवल पर आप दही चाहे क्रीम ऐड कर सकते हैं कि दही क्रीम यहाँ पे फटेगी नहीं। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे। दही और मसाला को अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। वापस से हम फिर से गैस चालू कर देंगे और इसे ढक करके एक मिनट हम पकने देंगे कि दही का खट्टापन दूर हो जाएगी। एक मिनट के बाद देखेंगे कि ये हमारा मसाला अच्छी तरह से पक गया है। इसमें हम क्या करेंगे, टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए हम इसमें डाल देंगे वापस से मैगी मसाला या किचन किंग मसाला। पास मैगी मसाला था, ये ऑप्शनल है। अगर आपको मन हो तो डाल सकते हैं, ना तो इसके बिना भी बना सकते हैं, इससे भी बहुत अच्छा बनेगी। पे मैंने थोड़ा सा मैगी मसाला डाल दिए हैं। अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पे एक कप थोड़ा सा यानी कि सवा कप पानी हम इसमें डालेंगे। इसमें हम डालेंगे नमक। तो पहले नमक नहीं हम डाले हैं तो यहाँ पे स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे। एक चम्मच इसमें हम नमक डाल दिए हैं। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। मिक्स वेज ज़्यादा ग्रेवी वाली अच्छी नहीं लगती है तो इसलिए ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। अच्छी तरह से मसाला में पानी मिक्स कर दिए हैं। अब फ्राई किया हुआ सब्ज़ी हम इसमें डाल देंगे। इसे हम क्या करेंगे कि हल्के हाथों से सारी सब्ज़ी को मिक्स कर देंगे। ये देखिए ऐसे। मैंने इस सब्ज़ी में क्रीम काजू का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आप चाहिए तो मसाला पीसते समय काजू ऐड कर सकते हैं। आपको क्रीम डालना है तो यहाँ पे दो चम्मच क्रीम डाल सकते हैं। पर सारी सब्जियों को अच्छी तरह से हम मिला दिए हैं और हाई फ्लेम पे कुकर का ढक्कन बंद करके दो सीटी लगाएँगे। सब्जियों को हमने फ्राई किया है और छोटा काटा है तो ये इसके लिए दो सीटी परफेक्ट है। सीटी लगते ही कुकर को हम बंद कर देंगे। का सारा प्रेशर निकल जाएगा, कुकर ठंडा हो जाएगा तो कुकर खोल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे क्या कलर आया है सब्जी का। लास्ट में क्या करेंगे कि एक चम्मच रोस्ट किया हुआ कस्तूरी मेथी क्रश करके हम डाल देंगे। चाहे तो कस्तूरी मेथी के जगह धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। इसके बाद में मिला करके इसे सर्व कर लेंगे हम। हमारी मिक्स वेज बन के तैयार है।
बहुत ही सिंपल तरीके से बना के दिखाए हैं। टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, काम आपका आसान हो गया यहाँ पे। हम चलते हैं सर्व करने के लिए। तो ये सब्ज़ी कोई भी खा के नहीं बोल सकता है कि ये सब्ज़ी मैंने कुकर में बनाया है और सारी सब्ज़ी परफेक्ट एकदम पकी हुई है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे बस पानी का ध्यान रखना होगा, कितना डालना है, कितना पकाना है। मसालों में मैंने बताया कि आप टेस्ट के बढ़ाने के लिए काजू भी डाल सकते हैं, क्रीम भी डाल सकते हैं। टेस्ट आपको ज़्यादा बढ़ाना है तो ये सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं। मैंने सिंपल तरीके से इसे बनाया है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा और एक बार बना करके ज़रूर खाएं Mix Veg की सब्ज़ी। और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं फ्रेंड, बाय बाय।